हेलो दोस्तों, welcome again to Shiksha Yantra. Shiksha Yantra में मैं मनोज राघव आपका फिर से स्वागत करता हूं। आज दोस्तों हम पढ़ेंगे nutrition in plants. प्लांट्स जो है वो nutrition कैसे लेते हैं, क्या फिनोमेना रहता है, क्या प्रोसेस रहता है, उसके बारे में डिटेल जानकारी देखेंगे। टेंथ क्लास के अकॉर्डिंग आपने nutrition in human being पढ़ा, हम यहाँ पढ़ने वाले वाले हैं nutrition in plants. तो nutrition in plants में आपको क्या पढ़ने को मिलेगा? Plants like animal, plants also need food for growth. हमें पता है कि प्लांट्स को भी किसकी जरूरत होती है, फूड की जरूरत होती है, ठीक है ना, अपनी ग्रोथ के लिए। Green plant synthesize their food by the process of photosynthesis. हमें यह भी पता है कि जो हरे पेड़ पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया को करते हैं, photosynthesis प्रोसेस को करते हैं, और उसके बाद में क्या होता है कि वो अपने फूड को ऑब्टेन करते हैं। अब ये प्रकाश संश्लेषण यानी जो ये photosynthesis प्रोसेस है ये कैसे होता है उसके बारे में यहाँ जानकारी लेते हैं। रॉ मटेरियल्स क्या क्या रहते हैं, एनसीईआरटी के अंदर क्वेश्चन है कि प्लांट, ये जो एनसीईआरटी के जो इंटेक्स के जो क्वेश्चंस हैं उन सभी का मैंने आंसर इस पीपीटी के द्वारा आपको देने की कोशिश की है। वहां पर आपको दो तीन क्वेश्चंस मिलेंगे। एक में लिखा होगा कि प्लांट जो है, जो पौधे जो हैं वो रॉ मटेरियल कच्चा पदार्थ कहां से लेकर आते हैं। दूसरा होगा कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया क्या होती है, और उसके बाद प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में क्या क्या स्टेप्स होते हैं, वो सब चीजें आपको यहां मिलने वाली है। इन सभी के आंसर आपको यहां मिलने वाले हैं। देखेंगे तो अब एनर्जी हमें यह समझ में आ गया ग्रीन प्लांट ने photosynthesis करना है, प्रकाश संश्लेषण करना है। अब देखेंगे प्रकाश संश्लेषण होगा कैसे। आपको पता है ग्रीन प्लांट्स के पास में सबसे पहले ये लोग क्या करते हैं, in the process presence of sunlight, यानी ये सूर्य की रोशनी में क्या करते हैं, सूर्य की रोशनी में, और जो क्लोरोफिल जो पत्तियों के पास होता है, क्लोरोफिल जो पत्तियों के पास होता है, सनलाइट को ट्रैप करते हैं और उसके बाद में क्या लेते हैं, आप देखेंगे CO2 लेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर से लेंगे, जो भी मैंने आपको पहले बताया हुआ है, इनऑर्गेनिक CO2 को लेते हैं। उसके बाद में H2O को लेंगे, जल को लेंगे, सनलाइट, क्लोरोफिल, CO2, H2O लेंगे और फिर उसके बाद में क्या करेंगे, उसके बाद इसको कन्वर्ट करेंगे किसमें, कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में। यह विधि रहती है सनलाइट की प्रेजेंस में क्लोरोफिल ने CO2 लिया, H2O लिया और उसको सबको कन्वर्ट किया किसमें, यहां पर कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज में। अब देखेंगे हम लोग कन्वर्ट करने के बाद में ये फिनोमेना किस किस स्टेप में होता है। प्रोसेस का नाम आपको पता है, इसको बोलते हैं photosynthesis यानी प्रकाश संश्लेषण। देखते हैं बेटा आगे ये फिनोमेना होता कैसे कैसे है। Excess of glucose is stored in the form of starch.
यहां पर जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज जो होता है वो किसके रूप में स्टोर हो जाता है? स्टार्च के रूप में स्टोर हो जाता है, मंड के रूप में स्टोर हो जाता है। आपको और आगे देखते हैं इस फिनोमेना को, कंप्लीट प्रोसेस जो होता है ये होता कैसे है, उन सब चीजों के बारे में और जानते हैं। आप देखेंगे photosynthesis यानी प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया कैसे संपन्न होती है उसके बारे में। सनलाइट आती है, सूर्य का प्रकाश आता है, सूर्य का प्रकाश आएगा, CO2 आएगा, H2 आएगा, सर ओके है। ये कौन कौन सा भाग लेता है आप देखेंगे पत्तियों के अंदर में। यहां पर अगर मैं इसको जूम करता हूं तो जूम करने के बाद में पत्तियों के अंदर में CO2 कैसे अंदर जाती है और कैसे बाहर आती है, इस प्रोसेस को बोलते हैं डिफ्यूजन। विसरण एक विधि होती है जिसके अंदर में स्टोमेटा क्या करेगा, एक सेल क्या करेगा, गैसों का आदान प्रदान करेगा। जो गैस चाहिए वो लेगा, जो एक्स्ट्रा है उसको निकालेगा। अपने बाय प्रोडक्ट में ये क्या करता है, O2 होता है उसको निकालता है, उत्पाद के रूप में O2 निकालता है और CO2 को ग्रहण करता है। अंदर जाने वाली गैस का नाम CO2 है, बाहर जाने वाली गैस का नाम O2 है। देखते हैं तो आप देखेंगे यहां पर CO2 ग्रहण की जा रही है और CO2 को ग्रहण करने का माध्यम क्या है, यहां पर CO2 पत्तियों के द्वारा ग्रहण की गई। Carbon dioxide enters into the leaf through tiny pores present in on the surface of the leaf called stomata, जिसको हम रंध्र बोल दिया करते हैं, स्टोमेटा बोल दिया करते हैं। आप देखेंगे स्टोमेटा किस तरह का होता है। ये आपने पत्तियों के अंदर में देखा तो ये स्टोमेटा कहलाता है। ये पूरा का पूरा स्टोमेटा, इसको रंध्र भी बोल दिया करते हैं। ये जो साइड में जो होते हैं, ये जिसको मैं शेड कर रहा हूं अभी, इसको हम गार्ड सेल बोलते हैं, यानी द्वार कोशिका बोलते हैं। इसका काम होता है इसको ओपन करना और रेगुलेट करना। ये गार्ड सेल्स हो गए, बीच का स्पेस क्या हो गया हमारे पास में, स्टोमेटा का ये, को कवर किया हुआ गार्ड सेल्स ने। ये गार्ड सेल्स क्या करेंगे, कभी तो इस ओपनिंग को बंद कर देंगे, कभी खोल देंगे। ये रेगुलेशन जो होता है वो गार्ड सेल्स के पास होता है, द्वार कोशिकाओं के पास होता है। ओपनिंग और एग्जिट जो रेगुलेट करना होता है। इस तरीके से क्या होता है, ओपन और ये क्लोज होता रहता है। गार्ड सेल्स इसके पास होते हैं। Photosynthesis प्रोसेस के अंदर में, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के अंदर में आप देखेंगे स्टोमेटा के थ्रू आउट क्या हुआ, जो पत्तियों के अंदर मौजूद था यहां पर गैस अंदर गई, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर गई, और बाय प्रोडक्ट जो होता है, जो ऑक्सीजन होता है, वो इसी के द्वारा बाहर भी आता है। और इस विधि को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोल दिया करते हैं, विसरण बोल दिया करते हैं। आगे देखेंगे स्टोमेटा ने ये काम कर लिया। अब पानी जो है, water is taken, taken up from the soils, वो सॉइल्स के द्वारा लिया जाता है। सॉइल्स यानी जमीन के अंदर जो पानी होता है उसका अवशोषण कौन करती है, जड़ें करती हैं। जड़ों के अंदर में भी क्या होते हैं, सेल्स होते हैं। वो सेल्स क्या करते हैं कि पानी का अवशोषण करते हैं, और अवशोषण करने के बाद में क्या करते हैं, एक सेल दूसरे को, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को, और इस तरह से चेन बना लेते हैं।
और ये पूरा सिस्टम जो होता है पूरी प्लांट बॉडी के अंदर में फैला होता है। आप यहाँ देख रहे हैं एच टू ओ का आना, एच टू ओ नीचे से आया, water is taken up from the soils. उसके बाद आप देखेंगे एच टू ओ भी आ गया, आपको समझ में आ गया सी ओ टू कहां से आया था और एच टू ओ कहां से आया था। अब एच टू ओ आने के बाद में आगे का प्रोसेस क्या रहता है, सनलाइट, ये जो प्रकाश है, सनलाइट जो है आपको बॉडी, प्लांट बॉडी के अंदर में सी ओ टू और एच टू ओ दोनों मिल चुके हैं। अब ये सनलाइट, सूर्य का जो प्रकाश है, इसको ट्रैप कौन करता है? ये क्लोरोप्लास्ट जो आपको मिल रहा है, क्लोरोप्लास्ट जो आपको मिल रहा है, आपको मैंने पहले भी पढ़ाया है, क्लोरोप्लास्ट वो प्लास्टिड होता है जिसके अंदर क्लोरोफिल होता है। मैंने आपको पढ़ाया है कि प्लांट के जो सेल्स होते हैं उसके अंदर में एक वैक-, एक फ्री स्पेस होता है बड़ा वाला, जिसको आप क्या बोलते हैं, प्लास्टिड बोल दिया करते हैं। प्लास्टिड दो तरह का होता है, ये सब चीजें मैंने आपको बताई हुई हैं। जिस प्लास्टिड के अंदर क्लोरोफिल होगा वो क्लोरोप्लास्ट कहलाएगा, और chloroplast is responsible for the trapping of sunlight. ये सनलाइट को, प्रकाश को क्या करता है, ट्रैप करता है। यहां पर आप देखेंगे सनलाइट को ट्रैप किया जा रहा है। क्लोरोफिल क्लोरोप्लास्ट के अंदर में मौजूद होता है। Chlorophyll present in the chloroplast absorb the radiant energy from the sunlight. ये सनलाइट की रेडिएंट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। आगे अब क्या होगा, आपको दिखा कि प्लांट के अंदर में when light energy enters inside, water molecule split into hydrogen and oxygen. आपको पता है ये लाइट एनर्जी जो अंदर आई है, अब ये क्या करेगी, ये स्प्लिट करेगी, तोड़ेगी किसको, एच टू ओ को दो हिस्सों में। एच टू ओ को दो हिस्सों में तोड़ेगी। आप देखते हैं ये हाइड्रोजन जो होता है, एच टू ओ जो होता है टूटेगा, कैसे टूट रहा है, एच टू ओ टूटेगा, एच टू और ओ, ये टूट गया और टूटने के बाद में एच टू और ओ टू बना लेता है अलग अलग। This release energy in the form of ATP, adenosine triphosphate. जब कभी भी ये एच टू ओ जो है टूटता है हाइड्रोजन गैस में और ऑक्सीजन गैस में, तो उसी दौरान ऊर्जा का उत्पादन होता है, और ऊर्जा जो उत्पादित होती है वो किसके रूप में होती है, एटीपी के रूप में होती है। चीजें समझ में आ रही हैं? मैं फिर से रिवाइज कराता हूं। पानी आया, जल कहां से आया, अवशोषण के द्वारा। उस विधि का नाम क्या था, ऑस्मोसिस, जिसको क्या बोलते हैं, परासरण बोलते हैं। जड़ों के द्वारा क्या हुआ, परासरण हुआ, यानी सेल ने पानी को अवशोषित किया, दूसरे को दिया, तीसरे सेल को दिया, चेन बन गई। गैस कहां से आई, स्टोमेटा के द्वारा। स्टोमेटा कहां था, पत्तियों में। स्टोमेटा जिसको रंध्र बोलते हैं, उसने कौन सी विधि को अपनाया, डिफ्यूजन, जिसका नाम था विसरण। उस विधि से क्या हुआ, गैसेस एक्सचेंज हुई। पानी या लिक्विड मटेरियल एक्सचेंज हो रहा है तो उसको ऑस्मोसिस बोलते हैं, गैस मटेरियल जब एक्सचेंज होता है तो उसको डिफ्यूजन बोलते हैं। उसके बाद में दोनों के दोनों पत्ती के अंदर में मिल चुके हैं। प्लांट के पास क्लोरोफिल पहले से मौजूद था जो सनलाइट को ट्रैप कर लेता है। अब आगे क्या होगा, अब आगे क्या होगा, जब आपके पास में सारा का सारा रॉ मटेरियल आ चुका है तो उसके बाद सनलाइट क्या करेगी? सनलाइट का काम होगा क्या करना? सनलाइट का काम होगा H2O को तोड़ना। किसमें तोड़ना? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ना। H2O को जब तोड़ते हैं तो हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस का उत्पादन होता है। सनलाइट ने यह काम किया और इसी दौरान क्या हुआ? एनर्जी का उत्पादन हुआ। एनर्जी किसके रूप में निकली? एटीपी के रूप में निकली। एटीपी की फुल फॉर्म क्या थी? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट थी, जिसको आप एनर्जी करेंसी एक बार को कह सकते हैं। आगे आएंगे, देखेंगे आगे का प्रोसेस क्या होता है। यहां आपने देखा और फिनोमेना, एटीपी यहां पर उत्पादन हो गया। उसके बाद में this energy is used to convert carbon dioxide and hydrogen into carbo, carbohydrates. जो एनर्जी इसी दौरान H2O को तोड़ते समय मिली थी, वही एनर्जी ने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को और कार्बन को मिलाकर क्या बनाया? कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज बनाया, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? C six H twelve O six. Hydrogen water के मॉलिक्यूल को तोड़ते समय एनर्जी आई और मॉलिक्यूल भी टूट के हाइड्रोजन ऑक्सीजन बना। हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो बना और कार्बन डाइऑक्साइड जो आया था, इन सबने मिलकर क्या बनाया? ग्लूकोज। ये ग्लूकोज जो बनाते समय जो एनर्जी चाहिए थी वो एटीपी यूज कर ली गई। ये इनसाइडर स्टोरी थी जिसकी वजह से ये photosynthesis प्रोसेस क्या होता है, पूरा फॉलो होता है। आप देख रहे हैं हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड और एटीपी, इन तीनों ने मिला और मिलने के बाद में क्या किया? ग्लूकोज को बना दिया। इस तरह से ये फिनोमिना होता है। Water vapour and oxygen are formed as by product, they are given out through the stomata. इसी दौरान ग्लूकोज के अलावा वाटर वेपर जो होती है और ऑक्सीजन जो होता है वो बाय प्रोडक्ट होता है, यानी ग्लूकोज भी क्या है, एक उत्पाद का रूप है इस अभिक्रिया में। वाटर वेपर और ऑक्सीजन भी क्या है, उत्पाद का रूप है। ये स्टोमेटा के द्वारा बाहर हो जाते हैं, ग्लूकोज जो है वो प्लांट के पास रह जाता है। ये जो प्रक्रिया होती है आपने देखा इस तरह से ये बाहर निकल जाते हैं, H2O और O2। आगे रिएक्शन जो photosynthesis की है, प्रकाश संश्लेषण की जो रिएक्शन है वो रिएक्शन आपको देखने को मिलेगी, वो ये रही। CO2 लिया गया था, H2O लिया गया था, सनलाइट क्लोरोफिल के द्वारा ट्रैप की गई थी, बना क्या ग्लूकोज, बना क्या वाटर वेपर, बना क्या ऑक्सीजन। ये क्या हो गए, उत्पाद हो गए। ये क्या कर गए, ये स्टोमेटा के द्वारा बॉडी से रिमूव आउट हो गए। उम्मीद करता हूं कि आपको photosynthesis की जो अभिक्रिया है वो समझ में आई होगी। बेटा keep learning, keep practising, channel को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें और जरूरतमंद लोगों तक पहुंचाना ना, ना भूलें।